आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूँ और हरी methi ki mathri, जो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और चाय के साथ तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और कड़वी तो बिल्कुल भी नहीं लगती। तो उसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे चाहिए हरी मेथी, जिसकी हमने एकदम पत्तियाँ तोड़ ली है, इसमें डंठल बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए और धोकर इसको एकदम अच्छे से बारीक कट कर लिया है। तो यह एकदम सूखी हुई मेथी है। इसे हमें यहाँ पे एक कढ़ाई लेनी है और कढ़ाई में हम एक चम्मच घी ऐड करेंगे। गैस का फ्लेम हमने ऑन कर दिया है और यहाँ पे घी हमें ऐड कर लेना है। जैसे ही यहाँ पे घी मेल्ट हो जाता है, ये हरी मेथी जो हमने एकदम बारीक काट करके रखी हुई है, इसे हमें यहाँ पर ऐड कर देना है और इसे हमें यहाँ पे भून लेना है। बस इस तरह से भूनना है कि ये बिल्कुल भी कड़वी ना लगे, बहुत ज़्यादा भी नहीं और एकदम कम भी नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पोजीशन पे किस तरह से मैं इसे भून रही हूँ, बस उसी तरह से सेम आपको भून लेना है। इसकी फ्रेग्रेंस इतनी अच्छी आती है जब घी में हम इसे भून लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा और हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो इसे हम कई तरीक़ों से बना सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे mathri बनाएंगे और जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाली है। तो बस आप देख सकते हैं, बस ये इस तरह से भून चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और यहाँ पे हमें चाहिए अब गेहूं का आटा। तो हम यहाँ पे ये डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है। डेढ़ कप लेने के बाद यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दीजिए, काली मिर्च का पाउडर जो कि हमने कूट के लिया है, एकदम बारीक पाउडर नहीं होना चाहिए। देन यहाँ पे अजवाइन ऐड कर दीजिए एक टीस्पून। साथ ही यहाँ पे दो टीस्पून हम तिल ऐड करेंगे, जिससे ऊपर इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा सुंदर आएगा। देन फिर यहाँ पे आपको ऐड कर देना है एक चम्मच शुगर, जो कि थोड़ा सा अगर कड़वाहट आ जाती है तो उसको मेंटेन यानी बैलेंस कर लेगा। इन सारी ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अच्छे से इसमें मिक्स हो चुका है। अब हमें यहाँ पे ऊपर से डालना है ऑयल, जो कि इसमें एकदम सॉफ्टनेस लाने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं। तो बस कुछ इस तरीके का ऑयल रहना चाहिए कि हमारा जितना भी गेहूं का आटा है वो इस तरह से इसमें मिक्स हो जाए, क्योंकि सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। तो इस तरह से आप यहाँ पे करीबन एक चम्मच यानी दो टेबल स्पून आप ऑयल ऐड कर लीजिए। देन फिर हमने जो मेथी भून के रखी हुई है वो इस पोजीशन पे हमें यहाँ पे इसमें गेहूं के आटे में ऐड करना है। तो धीरे धीरे हाथ से इस तरह से उसको अच्छे से इसमें पहले मिक्स कर लीजिए। जब अच्छे से ये आटे के साथ मिक्स हो जाएगी तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी लेके इसको एक टाइट डो लगा लेंगे, जैसा हम रोटी बनाते हैं और लगाते हैं बस लगभग उसी तरह का। तो ये इस तरह से करने से क्या है, ये सारे मसाले और मेथी अच्छे से मिक्स हो जाती हैं, इसमें गांठें भी नहीं पड़ती है, तो आप हाथ से कर लीजिए। देन यहाँ पे आप थोड़ी सी मिर्च ऐड कर लीजिए, अगर ज़्यादा खाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। मैंने नॉर्मल रखा है तो हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर तीनों चीज़ें थोड़ी सी यहाँ पे हमें एक पिंच जितना हींग ऐड कर लेना है। तो इन चीज़ों को भी हम इसके साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जैसे ही ये मिक्स हो रहा गया है लगभग, अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी लेते हुए, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी लेते हुए आटा का जो है हमें डो लगा लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बस इसी तरह से टाइट डो लगाना है, जैसा हम नॉर्मल लगाते हैं। तो पानी ध्यान रहे एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आप इसे लगा लीजिए।
ये जो होती है बहुत ही ज़्यादा ईजी बन जाती है और बहुत ही फटाफट बनती है और बहुत टेस्टी भी लगती है, बच्चों को तो खूब पसंद आती है। बस इसमें थोड़ा सा ऑयल में फ्राई करना होता है, अदरवाइज़ ये हेल्थ के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, क्योंकि हमने गेहूं का आटा इस्तेमाल किया है। मैदे के आटा ज़्यादा अच्छा नहीं रहता है बॉडी के लिए, बट गेहूँ के आटे से बनी हुई चीज़ें बच्चों के लिए हेल्दी होती है। तो हम इसे बना सकते हैं घर पे, बाहर की चीज़ें खिलाने से बेटर है कि हम घर पे इन चीज़ों को बनाएं। तो यहाँ पे हम इसको करीबन एक डेढ़ घंटे के लिए रख देंगे। इसके बाद हमें यहाँ पे चाहिए ये मैदा। इसकी जगह आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं, बट मैं यहाँ पे मैदा यूज़ करने वाली हूँ। और यहाँ पे हमें ऐड करना है घी। इसका इस तरह से एक पेस्ट बनाना है हमें, जो बाद में हमें mathri बनाते समय यूज़ में आएगा। तो उस हिसाब से आप घी डालिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसको किस तरह से रखने वाली हूँ। बस पोजीशन पे करीबन तीन से चार टेबल स्पून घी आपको लगेगा, तब जाके ये हम बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बन पाएगा। इससे हमारी जो mathri है वो उसकी परतें यानी लहर हम बनाएंगे उसमें हम इसे यूज़ करेंगे। तो हमें इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और धीरे-धीरे जैसे ही अगर लग रहा है आप थोड़ा सा और घी इसमें ऐड करें और इस तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। तो ये एकदम बन के रेडी हो जाएगा। तो हम इसे सबसे पहले रेडी कर लेते हैं। जब तक हमारा आटा भी रखा हुआ है, ये दोनों ही चीज़ें रेडी होगी तभी हम mathri बना पाएंगे। तो हमें साथ में ही एक कढ़ाई में ऑयल भी निकाल लेना है जो हमें फ्राई करने के लिए लगने वाला है। तो पहले ये पेस्ट हम इस तरह से अच्छे से रेडी कर लेते हैं। कॉर्नफ्लोर अगर यूज़ करेंगे तो वो भी बहुत ज़्यादा इजीली आपको इसमें हेल्प होगा। तो आप यहाँ पे मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मैदा ले रही हूँ और अब देखते हैं हमारा आटा जो है वो एकदम से सेट हो चुका है। तो अब इस आटे से हम यहाँ पे इसको अच्छे से पहले मसल लेंगे, क्योंकि हमने एक घंटे से इसे रखा हुआ है तो इसको और सॉफ्ट हो जाएगा अगर हम इस तरह से इसे थोड़ा मसल लेंगे। देन फिर हमें यहाँ पे इस आटे से लोइया पहले बना लेनी है। जैसे नॉर्मल हम जो गेहूं की रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, बस उसी तरह का प्रोसेस है। तो सबसे पहले ये आटा जैसे ही इस तरह से रेडी हो जाए, एक एक तोड़ के आप यहाँ पे लोई बना लीजिए। मतलब हम रोटी ज़्यादा बड़ी बना सकते हैं तो इससे हमारी जो mathri है वो बहुत जल्दी बन जाती है। अगर आप छोटी-छोटी बनाएंगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है। जिस तरह से आपके लिए कन्वीनियंट हो वैसा आप करें, बट मैं यहाँ पे इतने आटे की चार लोइयाँ बनाने वाली हूँ। तो इस तरह से मैं यहाँ पे सबसे पहले लोई बना के रेडी कर लूँगी। तो मेरी सारी ही लोई इस तरह से रेडी है। तो मैंने इतने आटे की चार लोइयाँ बनाई हैं, मतलब मैं बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, छोटी बड़ी रोटी बना लूँगी ताकि मेरी जो mathri है वो जल्दी, क्योंकि हम बाद में इसको कट करके भी बना सकते हैं। आप यहाँ पे आगे देख पाएंगे। तो इस तरह से हमें यहाँ पे लोई बना लेनी है। तो इसके बाद हमें यहाँ पे चाहिए बेलन और चकला, तो दोनों ही चीज़ें हम लगते हैं और यहाँ पे हमें सूखे आटा जो है वो डस्ट करते हुए इसे बेलना है। तो सबसे पहले इस तरह से हम नॉर्मल रोटी के आकार का बेलना है। इसकी थिकनेस जो रोटी की होती है वही हम रखेंगे, ना मत पतला या मोटा कुछ भी नहीं करना है। एक नॉर्मल रोटी जो हम बनाते हैं बस इस तरह से इसे पूरा आप बेल लीजिए। जैसे ही हम बेल के रेडी हो जाए, इसके बाद हमने जो पेस्ट बनाया है मैदे का, जो घी डाल के, वो हमें यहाँ पे अप्लाई करना है। तो इस तरह से आप चम्मच या फिर अगर कन्वीनियंट ना हो तो हाथ की सहायता से अगर आप करना चाहें तो भी कर सकते हैं, वो जल्दी इजीली हो जाता है। तो यहाँ से इसे फिंगर की सहायता से आप इस तरह से पूरा इसे फैला लीजिए। बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाएं, थोड़ा-थोड़ा लगाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा, जिससे हमारी जो लहर है वो बाद में फ्राई होने के बाद निकल के आ जाएगी। तो इस तरह से ये रोटी हमने बेल ली है और ये जो पेस्ट है ये भी हमने इस पर अप्लाई कर दिया है। इसके बाद हमें यहाँ पे इसके ऊपर जब ये पूरा कंप्लीट हो जाता है तो हमें यहाँ पे ऊपर एक सूखा आटा जो होता है वो हमें डस्ट करना है। तो हम सूखा आटा थोड़ा सा ले लेंगे और उसे इसके ऊपर डस्ट कर लेंगे और यहाँ से इस तरह से इसे हम फोल्ड कर लेंगे। तो दोनों ही साइड से आप फोल्ड कर लीजिए और फोल्ड होने के बाद इसके ऊपर हमें फिर से एक और बार ये पेस्ट लगा लेना है। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम यहाँ पे एक और बार लगा लेते हैं, सूखा आटा डस्ट करेंगे और फिर इसको अब इस तरह से हम फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हमें इस तरह से दोनों साइड से फोल्ड करना है। देन फिर सूखा आटा डस्ट करते हुए इसे एक और बार हम बेलेंगे। तो फिर से आप इस तरह से इसे बेल लीजिए। बस सेम जैसे मैं कर रही हूँ उसी प्रोसेस से करना है, बहुत ज़्यादा इजी है। तो हम पूरी रोटी यहाँ पे बेल लेंगे। तो इसके बाद यहाँ पे एक और बार हमें फिर से पेस्ट जो हमारे डो हमने बना के रखा है मैदे का, वो हमें यहाँ पे फिर से अप्लाई करना है। तो फिंगर की सहायता से या चम्मच की सहायता से आप इस तरह से इसके ऊपर फिर से अप्लाई कर दीजिए और जैसे ही ये कंप्लीट हो जाए तो एक और बार इस पे सूखा आटा हमें डस्ट करना है। तो सेम प्रोसेस को फिर से फॉलो करेंगे, देन इसे एक और बार हम फोल्ड करेंगे। तो इस पोजीशन पे आपको यहाँ पे ऐसे फिर अप्लाई करना है और इसे फोल्ड हमने कर लिया है। तो एक और बार इसके ऊपर हम सूखा आटा डस्ट करेंगे और दोबारा से हम इसे एक बार लास्ट बार यानी कि हम इसे फोल्ड करेंगे। इस तरह से फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पे चाकू से इसको तीन टुकड़ों में कट कर लेंगे ताकि हमारी mathri है वो जल्दी बन जाए। इसलिए हमने रोटी थोड़ी बड़ी बनाई थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा थिक है, तो इसे बेल कर हमें थोड़ा और पतला करना होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना पतला हमें रखना है। मैं आपको यहाँ पे बताऊंगी करीबन आधा इंची इसकी जो मोटाई है वो होनी चाहिए। तो इस तरह से वापस से सूखा आटा डस्ट करके आप इसे बेल लीजिए और बाकी के दो टुकड़े जो हमने साइड में रखे हैं तो इसके बाद हम उसे भी बेल लेंगे। और अगर आप यहाँ पे चाहें तो एक एक छोटी थोड़ी इससे कम लोई लेकर के भी रोटी बना के भी कर सकते। इस तरह से हमारा काम थोड़ा जल्दी फास्ट हो जाएगा। तो हम तीनों ही टुकड़ों को वापस से बेल लेते हैं। जो इसकी मोटाई हमें जो चाहिए बस वो हमें रखना है, बाकी यहाँ पे ज़्यादा कुछ भी हमें नहीं करना है। तो ये लास्ट फाइनल शेप है हमारा। इस तरह से यहाँ पे सूखा आटा डस्ट करते हुए हम इसे प्रॉपर बेल के फिर इसे एक नाइफ़ की सहायता से हम इसे कट कर लेंगे। जो आकार ये बस इस तरह की मोटाई आपको रखना है। तो एक नाइफ़ की सहायता से इस तरह से आप यहाँ पे इसको एक मटरी का आकार हम दे देंगे। यहाँ पे कितनी पतली और मोटी रखना है वो आप डिसाइड कर सकते हैं, बट हम मीडियम साइज़ की रख रहे हैं, ना बहुत ज़्यादा पतली ना मोटी। तो यहाँ पे हमें ये वाले साइज़ रखना है और सारी ही जो हमने बेली है दो तीनों ही टुकड़ों को हम इस तरह से कट कर लेंगे और बाकी की बची हुई लोइयों को भी हम इस तरह से पहले चाहे तो आप सारा रेडी करके बाद में भी फ्राई कर सकते हैं। तो मैंने चारों लोइयों को इस तरह से बना लिया है, देन ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो मैं यहाँ से एक एक करके इसमें तेल में ऐड कर दूँगी। तो तेल ध्यान रहे बस थोड़ा अच्छा गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडे में ना डालें, अदरवाइज ये चीटी हो जाएगी। तो तेल गर्म हो चुका है और मीडियम फ्लेम पे रखते हुए हम इसे पकने देंगे। इसके बाद हमें यहाँ पे बिल्कुल भी अभी इसे टच नहीं करना है। जैसे ही यह पकने लगेगी ऑटोमेटिक ही ऊपर आने लग जाएगी, तो आप समझ जाएंगे कि ये फ्राई हो रही है अच्छी तरह से। तो यहाँ पे आप इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, करीबन तीन से साढ़े तीन मिनट लगेगा आपको।
तो थोड़ी ही देर बाद आप देखेंगे कि ये अपने आप फूल कर ऊपर आ जाएगी। इसके बाद हमें इसे पलटना है। तो इस तरह से ये फूल के ऊपर आ चुकी है। इसके बाद हम इसे पलट लेंगे ताकि यह दोनों ही तरफ अच्छे से फ्राई हो जाए। तो आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसका कलर चेंज होने लगेगा। तो जिस तरह से ये नज़र आएगी, यानी काफ़ी अच्छी क्रिस्पी हो चुकी है, तो हमें इसे निकाल लेना है। तो यहाँ पे इस तरह से हम निकाल देंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा अगर ऑयल है तो वो बाहर निकल जाए। तो हम थोड़ी देर के लिए इसमें रख लेंगे, देन फिर हम दूसरी प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। इसी तरह हमारी जो बची हुई mathri है वो भी हम फ्राई कर लेंगे सेम प्रोसीजर से। पहले हमने एक साथ सारी बना के रेडी कर ली थी और एक अलग से एक थाली में रख लिया था, देन फिर एक साथ हम फ्राई कर रहे हैं। अगर आप बनाते हुए फ्राई करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, अगर बना के रख लेंगे तो भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारी सारी mathri बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, चाय के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी और बहुत ईजी बन जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रिस्पी और एकदम कितना अच्छा कलर भी आ गया है। तो आप इसे ट्राई करें और आपको ये रेसिपी कैसी लगी एक बार मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और किस तरह की रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आऊँ आप मुझे सजेशन भी दे सकते हैं। आपके ओपिनियन मेरे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।